सो हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग। आज की वीडियो आपको बताने वाला हूँ यार कैसे आप अपने android जो मोबाइल है आपका, किसी भी कंपनी का है, samsung, ओप्पो, वीवो, रियलमी, उसको Tablet में बदल सकते हो। यानी कि जो Tablet के जो फीचर्स हैं, जैसे हम Tablet यूज़ करते हैं, सेम टू सेम आपका जो Android मोबाइल है उसको आप Tablet की तरह यूज़ कर सकते हो। और कोई भी बंदा देखेगा क्या शॉक्ड हो जाएगा, सच में वो ये पता नहीं कर पाए कैसे आपका जो मोबाइल है android वो, वो Tablet की तरह आप यूज़ कर रहे हो। तो ये चीज़ आपने अगर नहीं पता है तो मैं आपको बता रहा हूँ, बट आप ये कर सकते हो, अपने मोबाइल को Tablet पे बदल सकते हो। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को एक लाइक कर देना और चैनल पे पहली बार आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे सेट कर देना ताकि आपको इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियो मिलते रहे। चलिए गाइस शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा, इस सेटिंग में जाना होगा अपने फ़ोन की। तो यहाँ पर मैं सेटिंग में चला जाता हूँ अपने फ़ोन की। तो जैसे कि आप देख सकते हैं, जैसे आप सेटिंग में जाएंगे यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलता है आपके फ़ोन में। मैं आपको दिखाता हूँ, नीचे आएंगे तो आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा अबाउट फ़ोन का। ठीक है, आपको अपने फ़ोन में कोई किसी का भी फ़ोन है उसमें अबाउट फ़ोन का जो फीचर्स है उसको सर्च करना है। आप चाहो तो ऊपर से भी इसको सर्च कर सकते हो, सर्च बार मिल जाएगा, अबाउट फ़ोन लिखोगे तो आ जाएगा। ठीक है, हर किसी के फ़ोन में होता है ये अबाउट फ़ोन का ऑप्शन, इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन, इस पर क्लिक कर देना है। और यहाँ पर जो बिल्ड नंबर है इस पर आपको क्या करना है, सेवन टाइम टैप टैप करना है। ठीक है, एक दो तीन चार से एक दो तीन चार पाँच छः सात, सेवन टाइम टैप टैप करेंगे। इसके बाद आपको क्या करना है, बैक आना है। ठीक है, और फिर आप देखेंगे सेटिंग में के नीचे सबसे नीचे आपको एक ऑप्शन इनेबल हो जाएगा डेवलपर ऑप्शन। जैसा कि आप जानते होंगे, अगर नहीं जानते हैं तो आपके में एक डेवलपर ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हो, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, सर्च बार में ऊपर आपको एक देखिए सर्च बार मिलेगा, यहाँ पर आपको नॉर्मली देखिए क्लिक करना है और यहाँ पर सर्च कर लेना मिनी। जैसे आप यहाँ पर मिनी लिखेंगे इसके बाद आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा मिनिमम विड्थ। जैसे कि आप देख सकते हो डेवलपर ऑप्शन नीचे एक लिखा हुआ मिनिमम, इस पर आपको क्लिक कर देना है। और जैसे आप यहाँ पर क्लिक करोगे तो आप सबसे नीचे एक ऑप्शन आपको मिल जाएगा मिनिमम विड्थ। जैसे कि आप देख सकते हो 612 जो डी पी लिखा हुआ है। आपके में अगर samsung के फ़ोन होगा तो उसमें 411 या फिर 300 कुछ, अगर जितनी भी हो ना वो आपको कितनी कर देनी, 612 कर देनी है। और एक बात ध्यान रखना, आप जितनी मिनिमम जो अपने ओपन किया है इसको आप ध्यान रख लेना कितनी आपकी पहले ऑलरेडी फ़ोन में थी, उसको एक बार ध्यान रख लेना। जैसे कि यहाँ पर मेरे में 411 थी, मैंने इसको 612 कर दिया। इसके बाद आप इसको ओके कर देंगे, 612 करके ओके कर देंगे। फिर आपके यहाँ पर क्या करना है, आपको एक ऑप्शन आपको जाना है अपने फ़ोन की सेटिंग में। ठीक है, सेटिंग में जाना है, फिर से आपको फ़ोन की सेटिंग में जाना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा डिस्प्ले का। ठीक है, डिस्प्ले का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर फॉन्ट साइज एंड स्टाइल है, इस पर क्लिक करना है। आपको जो अपना फॉन्ट साइज है इसको फुल कर देना है। ठीक है, इसको फुल कर देना है, एक बार फुल कर देना है, फुल कर देंगे आपको बैक आना है। अब आप देखिएगा यहाँ पर यहाँ पर मैं रोटेट रोटेट जो है इसको एक बार ऑन कर लेता हूँ। ये ऑन है ऑलरेडी पहले से मैं रोटेट स्क्रीन। तो यहाँ पर अब आप देखेंगे, मैं अगर क्रोम ब्राउज़र यहाँ पर ओपन करता हूँ तो आप देखिएगा ये किस तरीके से, ये देखिए क्रोम ब्राउज़र देखिए पूरा जैसे कि हम लोग Tablet में यूज़ करते हैं गूगल को, इस तरीके से आ रहा है। ऊपर देखिए सारे यहाँ पर मल्टी टैब्स आ रहे हैं, देखिए यूट्यूब है, यहाँ पर देखिए यूट्यूब पर क्लिक करूँगा तो यूट्यूब ओपन हो जाएगा। और यहाँ पर और भी टैब्स, हम न्यू टैब में भी क्लिक कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर टैब की तरह मैं यूज़ कर रहा हूँ। अगर आप और भी मैं आपको दिखा दूँ, देखिए नीचे ऑप्शन भी आ गया टैब का। अगर मैं यहाँ पर जाता हूँ जीमेल में तो देखिए जीमेल को भी आप इस तरीके से यूज़ कर पाओगे। तो यहाँ पर देखिए जीमेल हमारा ओपन हो रहा है। तो ये देखिएगा इस तरीके से, देखिए यहाँ पर इनबॉक्स है, इंपॉर्टेंट है, देखिए फोल्डर आ रहा है और मैसेज आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर ये देखिए इंपॉर्टेंट आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर इंपॉर्टेंट मैसेज आ जाएंगे। तो इस तरीके से आप बना सकते हैं। और भी आपको यहाँ पर देखिए नीचे जो ऑप्शन है वो भी चेंज हो गया है। ये देखिए Tablet की तरह यहाँ पर आने लगा है। यहाँ पर मेन मेनू में जाते हैं एक बार और एक बार हम इसको यूज़ करते हैं। आपको एक, एक चीज़ और दिखाता हूँ, माई फाइल्स में अगर आप जाएंगे तो यहाँ पर ये देखिए, तो ये देखिए माई फाइल्स में आप अगर आप जाएंगे तो आपको माई फाइल्स में भी देखिए देखने को मिलेगा। इस तरीके से आप Tablet की तरह यूज़ कर सकते हैं अपने फ़ोन को। तो काफ़ी अच्छा फीचर्स है गाइस, आप देख सकते हो यहाँ पर। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो एक लाइक ज़रूर कर देना और चैनल पे पहली बार आया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।